नमस्कार दोस्तों, REMEDY UPDATES चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, सुबह की चाय पीने से शरीर में ताजगी आती है, जो पूरे दिन आपको तरोताजा बनाती है। यूँ तो बाजार में अलग अलग तरह की चाय की पत्ती उपलब्ध होती है, लेकिन जो चाय आपको कई फायदे दे सकती है वो है long ki chay. सर्दियों में खासतौर से long ki chay पीने से आप कई तरह की बीमारियों से मुक्त हो जाते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कैसे बनती है long ki chay. दोस्तों, एक छोटी चम्मच लौंग को पीस कर चूर्ण बना लें। अब इस चूर्ण को एक कप पानी में मिलाकर 10 मिनट तक उबलने दें। उबलने के बाद इसमें चाय की पत्ती भी को भी डालकर उबलने के लिए छोड़ दें और थोड़ी सी चीनी भी आप इसमें डाल सकती हैं। इसके बाद इसको छानें और इसका सेवन करें। तो दोस्तों, आइए जानते हैं long ki chay पीने से आपके शरीर को क्या क्या फायदे मिलते हैं। यदि बुखार आ गया हो तो ऐसे में लौंग की चाय, लौंग को चाय में डालकर पीने से बुखार से राहत मिलती है। बुखार को प्राकृतिक व घरेलू तरीके से ठीक करने की कारगर दवा है लौंग। long ki chay पीने से त्वचा संबंधी रोग जैसे स्किन इन्फेक्शन आदि ठीक हो जाते हैं। long ki chay शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकाल देती है। long ki chay को आप त्वचा के संक्रमण वाली जगह पर भी लगा सकते हैं। अगर आपकी मांसपेशियों में दर्द है, सर्दियों में ठंड लगने की वजह से शरीर की मांसपेशियों में अकड़न और दर्द होने लगता है, जिस वजह से काफ़ी परेशानी होती है। ऐसे में आप लौंग वाली चाय का सेवन करें। लौंग मांसपेशियों के दर्द को खत्म करता है। इसके अलावा आप लौंग के पानी से मांसपेशियों की सिकाई भी कर सकती हैं। लौंग की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसका सेवन करने से सर्दी में होने वाले रोग आसानी से नहीं लगते। लौंग आपको जुकाम और खांसी से भी राहत दिलाती है। सर्दियों में दो से तीन बार long ki chay डालकर जरूर पिएं दोस्तों। यदि खाना ना पचता हो या पाचन संबंधी कोई परेशानी हो, लौंग की चाय का सेवन करें। लौंग एसिडिटी व पेट की गैस को भी ठीक करती है। यदि दांत में दर्द है, सिहरन है, तो ये कष्टकारी होता है। ऐसे में long ki chay आपके लिए फ़ायदा कर सकती है। इस चाय को पीने से दांतों का दर्द व सिरहन खत्म हो जाती है। long ki chay पीने से गले संबंधी रोग जैसे कफ व गले का संक्रमण आदि ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे long ki chay पीने के फ़ायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।